दोस्तों और आज मैं सुनाने जारे हूँ आप लोगों को लच्छमी माता की कथा मा लच्छमी सुक्षम बृत्धी और धन की देवी है जब लच्छमी माता का ब्रत किया जाता है तो लच्छमी माता की कहानी सुनकर बर्थ पूर किया जाता है लच्मी माता के ब्रत को बैभा लच्मी ब्रत भी कहा जाता है बैभा लच्मी ब्रत सुकरवार के दिन रखा जाता है इस ब्रत को इस्तरी या पुरुष कोई भी कर सकता है लच्मी माता का ब्रत रखने से सुख सम्रुद्धी और धन के प्राप्ति होती है दिवाले वाले दिन माता लच्मी का ब्रत किया जाता है और लच्मी माता की कहानी सुनी जाती है ऐसी माननेता है कि इस दिन मालच्मी पुर्थवी पर बिचरण करने आई थी जो भी मालच्मी के सच्चे मन से आरातना करता है मालच्मी उस पर अपनी कृपा बर्षाती है दिवाली वाले दिन कई लोग ब्रद रखते हैं और शाम के समय बिधी बिधान से ब्रद खोलते हैं और लच्मी माता की कहानी सुनी जाती है तो आईए लच्मी माता का कहानी सुनाते हैं एक गाव में एक सावकार रहता था सावकार के एक बेटी थी वह हर रोज पीपल सीचने जाती थी पीपल के ब्रिच में से लच्मी जी प्रगट होती थी और चली जाती थी एक दिन लच्मी ने सावकार की बेटी से कहा तु मेरी सहेली बन जा तब लड़की ने कहा कि मैं अपने पिता से पूछ कर कलाओंगे सावकार की बेटी ने घर जाकर अपने पिता को सारी बात कहती थी तब उसके पिता जी बोले वह तो लचमी जी है अपने को और क्या चाहिए तो लचमी जी की सहली बन जा दूसरे दिन वह लड़की फिर गई तब लचमी जी पीपल से निकली और आई कही सहली बन जा लड़की ने कहा बन जाऊंगी और दोनों सहली बन गए लच्मी जी ने उनको खाने को निवता दिया घर में लड़की ने माबाप से कहा कि मेरी सहली ने मुझे खाने का निवता दिया है तब बाप ने कहा कि सहली के जीमने जयो पर घर को सम्हाल कर जाना तब वा लच्चमी जी के यहां जिम ने गई तो लच्चमी जी ने उसे साल, दुसाला ओढ़ने के लिए दिया रुपे दिये सोने की चोकी, सोने की थाली में 36 प्रकार का भूजन करा दिया जिम कर वहां वह जाने लगी तो लच्चमी जी ने पला पकड़ लिया और कहा कि तेरे घर भी जीमने आऊंगी मैं तो उसने कहा आजईयो वह घर चाकर चूपचा बैट गए तब बाप ने पूचा कि बेटी सहेली के यहां जीम कराई और उदास क्यों बैठी है तो उसने कहा पिता जी मेरे के वो लच्वी जी को इतना दिया अनेक प्रकार के भोजन कराए प्रन्त में कैसे जीमाओंगे अपने घर तो कुछ भी नहीं है तब उसके पिता ने कहा गोबर से चौका लगाकर घी की सफाई कर ले गोबर मिटी से चौका लगाकर घर की सफाई कर ले चार मुखवाला दिया जलाकर लच्वी जी का नाम लेकर रसोई में बैठ जाना लड़की सफाई करके लड़ू लेकर बैठ गई उसी समय एक रानी नहा रही थी उसका नौलखा हार चील उठाकर ले गई और उसके घर वह नौलखा हार डाल गई और उसका लड़ू ले गई बाद में वह हार को तोड़ कर बजार में गई और समान लाने लगी तो सुनार ने पूछा कि क्या चाहिए तब उसने कहा कि सोने की चोकी, सोने का थाल, साल दुसाला दे दो मोहर दे, समागरी दे, 36 प्रकार का भोजन हो जा इतना समान दे दो सारी चीजे लेकर बहुत त्यारी करी और रसोई बनाई तब गडेश जी से कहा कि लच्मी जी को बुलाओ आगे आगे लच्मी और पीछे पीछे गडेश जी आए उसने फिर चोकी डाल दी और कहा सहली चोकी पर बैठ जा जब लच्मी ने कहा कि सहली चोकी पर तो राजा रानी के भी नहीं बैठी तो किसी के भी नहीं बैठी तो उसने कहा कि मेरे यहाँ तो बैठना पड़ेगा फिर लच्मी जी चोकी पर बैठ गए तब उसने बहुत खातिर की जैसे लच्मी ने करी थी वैसे उसने भी करी लच्मी जी उस पर खुस हो गए घर में खूब रुपया और लचमी हो गई साहुकार की बेटी ने कहा मैं अभी आ रही हूँ तुम यहीं बैठी रहना और वह चली गई लचमी जी गई और चोकी पर बैठी ही रही उसको बहुत दौलत दी हे लचमी जी जैसा तुमने साहुकार की बेटी को दिया वैसा सब को देना कहते सुनते हुमकारा भरते अपने सारे परिवार को दियो पीहर में देना, सस्राल में देना पोते को देना, बेटे को देना और लचमी माता सब का कष्ट दूर करना दलिदृता दूर करना, सब की मनो कामनाय पूर करना, यह थी लच्छमी माता की कहानी आसा करते हूं आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी, तो मेरे चैनल को लाइक सस्क्राइब जरूर करिएगा